बच्चों, अब हम डिस्कस करने जा रहे हैं टेक्निक्स ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट। तो यार ये जो चैप्टर है ना हमारा प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट, इसमें ना तीन पार्ट में डिवाइडेड है। कुछ प्रिंसिपल फेयोल ने दिए, कुछ प्रिंसिपल टेलर ने दिए। तो सर ये तीसरी चीज़ हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, टेक्निक्स क्या चीज़ हैं, ये कुछ नए प्रिंसिपल्स हैं क्या, ये किसी और के द्वारा दिए गए प्रिंसिपल हैं? नहीं, नहीं, असल में जो प्रिंसिपल टेलर ने दिए थे ना कि अपनी ऑर्गेनाइजेशन में साइंटिफिक मैनेजमेंट को अप्लाई कीजिए, तो हम टेलर से पूछते हैं यार हम साइंटिफिक मैनेजमेंट को अप्लाई तो कर लेंगे, लेकिन उसे अप्लाई करने का तरीका क्या है, क्या टेक्निक है। तो यानी ये जो प्रिंसिपल्स आपको फॉलो करने हैं, उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करने के लिए ही कुछ टेक्निक्स बताई गई हैं, कुछ ऐसा तरीका जिससे आप अपनी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर साइंटिफिक मैनेजमेंट को अप्लाई कर सकते हैं। और उस, उन टेक्निक्स में सबसे पहली टेक्निक जो मैं आपको पढ़ाने जा रहा हूं वो है फंक्शनल फोरमैनशिप। अब आप कहेंगे सर फंक्शनल फोरमैनशिप क्या है, तो ज़रा आराम से समझते हैं। पहले तो हमें ये समझना है कि ये फोरमैन कौन है। फोरमैन, देखो बेटा, आप लोगों ने अगर लेवल ऑफ मैनेजमेंट पढ़े होंगे ना, तो वो जो लोअर लेवल मैनेजमेंट है, उस लोअर लेवल मैनेजमेंट पे ना दो ही तरीके के मैनेजर होते हैं, एक होता है सुपरवाइज़र और एक होता है फोरमैन। यानी आपका जो ये फोरमैन है ना, ये फोरमैन लोअर लेवल मैनेजमेंट का एक पार्ट है। और मैं आपको एक बात बताऊं, आप कह सकते हो कि ये जो फोरमैन है ना, फोरमैन लोएस्ट रैंकिंग मैनेजर है। अगर मैनेजर की बात हो तो सबसे लोएस्ट रैंक अगर कोई रखता है तो वो फोरमैन। सर अगर वर्कर की बात हो तो वर्कर्स के बीच ये सबसे हाईएस्ट रैंक रखता है, क्योंकि जो फैक्ट्री लेवल पर जो वर्कर काम कर रहे होते हैं ना, उन वर्कर्स के बीच में ही रहता है ये फोरमैन। तो लोएस्ट रैंकिंग मैनेजर है और हायर रैंकिंग ये वर्कर है। समझ में आई बात, ये नहीं आती? चलिए अब सर फोरमैन का काम क्या है। देखो फोरमैन जो है ना, वो डायरेक्टली यानी फेस टू फेस कांटेक्ट में रहता है सभी वर्कर्स के। देखो एक है मैनेजमेंट और एक है वर्कर्स। अब मैनेजमेंट तीन लेवल पर काम कर रही है, टॉप, मिडिल और लोअर। और ये जो लोअर लेवल मैनेजमेंट है ये वर्कर से जुड़ी होती है। और ये जो लोअर लेवल मैनेजमेंट में जो फोरमैन है ना, वो सबसे ज़्यादा वर्कर के करीब होता है। समझ आई? तभी तो मैंने इसे लोएस्ट रैंकिंग मैनेजर कहा और हाईएस्ट रैंकिंग वर्कर कहा, क्योंकि ये मैनेजर होने के साथ साथ एक वर्कर भी है। अब आप फंक्शनल फोरमैनशिप से क्या सीखना चाहते हैं? यानी चलो फोरमैन का मतलब तो समझ लिया, लेकिन फंक्शनल फोरमैनशिप से क्या सीखना चाहते हैं? असल में यार आप लोगों को ना मैं एक बात बता दूं, ये जो हमारे टेलर भाई साहब है ना, इन्होंने ये अपने जो प्रिंसिपल बनाए ये फैक्ट्री लेवल के लिए बनाए, शॉप फ्लोर लेवल के लिए बनाए। यानी इन्होंने मैनेजमेंट के जो ये प्रिंसिपल बनाए हैं, ये बनाए हैं फैक्ट्री लेवल के लिए, पूरी ऑर्गेनाइजेशन के लिए नहीं बनाए इन्होंने।
इनका मेन फोकस रहा फैक्ट्री, कि फैक्ट्री में मैनेजमेंट ढंग से हो। समझ में आई बात या नहीं आती? तो फंक्शनल फोरमैनशिप जो एक प्रिंसिपल है, मतलब ये एक टेक्निक है साइंटिफिक मैनेजमेंट की, ये असल में बताऊँ क्या करना चाहती है, ये डिवीजन ऑफ वर्क और स्पेशलाइजेशन को शॉप फ्लोर लेवल पर अप्लाई करना चाहती है। यानी फेयोल ने तो कहा था कि हर जगह पर डिवीजन ऑफ वर्क करो, ये कहते हैं ठीक है मैं फैक्ट्री लेवल पर डिवीजन ऑफ वर्क कराना चाहता हूँ और फैक्ट्री लेवल पर स्पेशलाइजेशन लेकर आना चाहता हूँ। समझ में आई बात? शॉप शॉप फ्लोर लेवल का मतलब फैक्ट्री लेवल से। तो हमने कहा चलो ठीक है, आप काम को बांटना चाहते हो ना, वो कहते हैं ठीक है बांटिए, किस तरीके से बांटेंगे? इन्होंने कहा देखो यार फैक्ट्री के अंदर जितने भी मैनेजर है ना, यानी जितने भी ये फोरमैन है, इनको मैं दो पार्ट में डिवाइड कर रहा हूँ। अच्छा जी कैसे? इन्होंने कहा कुछ मैनेजर्स को प्लानिंग इंचार्ज बनाया जाएगा और कुछ मैनेजर्स को प्रोडक्शन इंचार्ज बनाया जाएगा। सर प्लानिंग इंचार्ज का काम क्या होगा? फैक्ट्री के अंदर प्रोडक्शन को प्लान करना, और प्रोडक्शन इंचार्ज का काम क्या होगा? प्लानिंग को एग्जीक्यूट करना, यानी इन्हें ऑपरेशंस देखने, यानी फैक्ट्री में ऑपरेशंस कैसे होंगे उसकी प्लानिंग प्लानिंग इंचार्ज करेंगे, और उसी प्लानिंग को एग्जीक्यूट कौन करवाएगा? Production in charge. यानी इन्होंने फोरमैन के दो ग्रुप बना दिए, प्लानिंग इंचार्ज और प्रोडक्शन इंचार्ज। अब प्लानिंग इंचार्ज में क्या होता है? प्लानिंग इंचार्ज में क्या होता है? प्लानिंग इंचार्ज में फोरमैन को चार कैटेगरी में बांटा गया, instruction card clerk, route clerk, time and cost clerk और डिसिप्लिनेरियन। देखो बेटा आप कहेंगे यार ये क्या नाम है, ये भी याद रखने पड़ेंगे। अबे भाई याद हो जाएंगे, टेंशन मत लो, याद रखने की टेंशन मत लो। फिलहाल इंडिविजुअली समझो कि इन चारों का काम क्या है, और बस इन चारों को समझते वक्त एक बात का ध्यान रखना जरूर, एक चीज को हमेशा ध्यान रखना कि ये जितने भी फोरमैन हैं इनका काम प्रोडक्शन के हिसाब से प्रोडक्शन के लिए प्लान बनाने का है। तो ये सब अपने अपने लेवल पर किसी ना किसी चीज को प्लान कर रहे हैं। इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क एक तरह का फोरमैन है, वो कहता है कि देखो यार मैं ना वर्कर्स के लिए इंस्ट्रक्शन ड्राफ्ट करूंगा। ड्राफ्ट का मतलब होता है लिखना, यानी वर्कर्स को इंस्ट्रक्शन देने हैं, वर्कर्स किस तरीके से काम करेंगे किस तरीके से काम नहीं करेंगे, ये इंस्ट्रक्शन वर्कर्स के लिए इंस्ट्रक्शन मैं लिखूंगा। वर्कर्स को कब ऑर्गेनाइजेशन में आना है, कब फैक्ट्री के अंदर आना है, कब क्या नाम है वर्कर्स को जाना है, वर्कर्स किस टाइम पर फटीग का टाइम ले सकते हैं, चाय पानी पी सकते हैं, वर्कर्स को दिन में कितना प्रोडक्शन करना है, यानी वर्कर्स के लिए सारे इंस्ट्रक्शन मैं ड्राफ्ट करूंगा। पहली बात प्लानिंग चार्ज, प्लानिंग इंचार्ज का पार्ट है, तो ये प्लान कर रहा है क्या? इंस्ट्रक्शन। चलो जी इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क का नाम आ, काम समझ आ गया। सर रूट क्लर्क का काम क्या है?
रूट क्लर्क देखो ये क्या चीज प्लान करता है, ये प्लान करता है, ये स्पेसिफाई करता है रूट ऑफ प्रोडक्शन, यानी प्रोडक्शन कहाँ से शुरू होगा और कहाँ जाकर खत्म होगा, यानी आपको पहले क्या काम करना है, फिर क्या काम करना है, फिर क्या करना है, यानी प्रोडक्ट बनाते वक्त आपको एक रूट बताता है ये रूट क्लर्क। समझ आई बात ये नहीं है। वर्कर्स के पूरे दिन का दिनचर्या इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क बनाएगा। रूट क्लर्क जब वो प्रोडक्शन करने, प्रोडक्ट को तैयार करने बैठेगा तो प्रोडक्शन कैसे होना है उसका रूट रूट क्लर्क बताएगा। Sir time and cost clerk क्या करेगा? भाई देखो ये बनाएगा टाइम और cost sheet, to prepare time and cost sheet. Sir time और कॉस्ट शीट क्या होती है? देखो टाइम और कॉस्ट शीट ना एडवांस में बनाई गई एक शीट होती है जो बताती है कि कितने वक्त में प्रोडक्शन हो जाना चाहिए और कितनी कॉस्ट में प्रोडक्शन हो जाना चाहिए। समझ में आई बात ये नहीं? यानी एडवांस में ही डिसाइड कर लिया जाता है कि कितना मैक्सिमम खर्चा हो सकता है और कितना ज़्यादा से ज़्यादा वक्त लग सकता है। ये चीज़ पहले से ही डिसाइड की जाती है और ये करता है टाइम एंड कॉस्ट क्लर्क। देखो आप ज़रा देखो, इनके अंदर का कंटेंट याद करना कोई मुश्किल नहीं है क्योंकि इनके नाम में ही कंटेंट है। इंस्ट्रक्शन कार्ड क्लर्क का काम क्या है? Draft the instruction for workers. Route clerk का काम क्या है? Specify the route of production. Time and cost clerk का काम क्या है? Time and cost sheet prepare करना। और एक होता है डिसिप्लिनेरियन। इस फोरमैन का काम है कि यार ऑर्गेनाइजेशन में ना हमेशा डिसिप्लिन मेंटेन रहे। समझ में आई बात ये नहीं आती? यानी मैंने आपको क्या बताया, प्लानिंग इंचार्ज के अंदर इन चारों का काम कुछ ना कुछ प्लान करने से रिलेटेड है। सर लेकिन इनके नाम हमें याद हो जाएंगे? अरे याद हो जाएंगे यार, डर्ट याद रखो ना। D for disciplinarian, I for instruction card clerk, R for route clerk, T for time and cost clerk. बात खत्म हो गई। समझ आई बात ये नहीं आती? अब प्रोडक्शन इंचार्ज की बात करते हैं। सर ये प्रोडक्शन इंचार्ज वाले कौन से लोग हैं? देखो प्लानिंग इंचार्ज वाले फॉरमैन का काम था प्रोडक्शन को प्लान करना, लेकिन प्रोडक्शन इंचार्ज वाले मैनेजर्स का, प्रोडक्शन इंचार्ज वाले फोरमैन्स का काम ये है कि उनको उसी प्रोडक्शन को एग्जीक्यूट करवाना है। और उनके लिए हमने क्या कहा, ये भी चार हिस्सों में डिवाइडेड है, speed boss, gang boss, repair boss और इंस्पेक्टर। देखो इनका काम कोई चीज प्लान करने का नहीं है, इनका काम चीजों को प्रॉपरली एग्जीक्यूट करवाने का है। तो speed boss, gang boss, repair boss और इंस्पेक्टर, ये एग्जीक्यूशन के टाइम पर चीजों को ध्यान में रखना है। तो जरा मैं इनके बारे में आपको बताता हूं कि ये क्या-क्या कर रहे हैं। देखो स्पीड बॉस का जो काम है ना वो है कि काम अपने वक्त से पूरा हो जाना चाहिए, टाइमली कंप्लीशन ऑफ वर्क। याद हो गया भाई स्पीड बॉस कितना आसान है। देखो मैंने एक एक लाइन लिखी और आपको भी यही लिखना है, to ensure timely completion of work, काम टाइमली पूरा हो जाना चाहिए, तभी तो नाम स्पीड है।
अब आते हैं गैंग बॉस को। अच्छा देखो, प्लानिंग इंचार्ज वालों को क्लर्क कह रहे थे, इनको बॉस कह रहे हैं। समझ आई बात, ये नहीं आती? चलिए अब आते हैं गैंग बॉस पर। गैंग बॉस, देखो गैंग कहते हैं किसी चीज़ को इकट्ठा करने को। तो गैंग बॉस का बताऊं काम क्या है कि मशीन्स और टूल्स हमेशा रेडी रहने चाहिए। भाई देखो वर्कर काम कैसे करेंगे, मशीन्स और टूल्स से करेंगे ना। तो वर्कर अकेला फैक्ट्री में आके खड़ा हो जाए, उसे मशीन ना मिले, उसे टूल ना मिले रेडी, तो वो कैसे प्रोडक्शन करेगा? तो गैंग बॉस का काम है सारी चीज़ों को इकट्ठा करना और किसको देना, उस वर्कर को देना, ताकि वो प्रोडक्शन कर सके। रिपेयर बॉस, अब देखो जिस मशीनरी और टूल का इंतजाम गैंग बॉस ने करके दिया, वो मशीन और टूल प्रॉपरली वर्किंग कंडीशन में रहे, यानी मशीन कभी खराब ना हो, टूल्स खराब ना हो, उनका प्रॉपर रिपेयर होता रहे, यानी हमेशा मशीन और टूल्स प्रॉपर वर्किंग कंडीशन में रहें, ये काम रिपेयर बॉस का है। समझ में आई बात ये नहीं आती? लास्ट आता है इंस्पेक्टर। इंस्पेक्टर का नाम से क्लियर है, उसको क्वालिटी ऑफ वर्क को चेक करते रहना है, इंस्पेक्ट करते रहना है कि चीज़ें प्रॉपरली चलती रहें। समझ में आई बात या नहीं आती? तो ये सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई हैं ये आती हैं हमारे, हाँ जी, प्रोडक्शन इंचार्ज। सर इसके नाम कैसे याद रखें? अरे इसके लिए आप याद रखेंगे सर जी, समझ में आई बात? Sir ji, sir ji, S for speed boss, I for inspector, I for repair boss और जी फॉर गैंग बॉस। समझ में आती है बात ये नहीं आती? तो ये सारी चीज़ें मैंने आपको फैक्ट्री, आ, क्या नाम है, फंक्शनल फोरमैनशिप में पढ़ाई हैं। ये टेक्निक ऑफ साइंटिफिक मैनेजमेंट की सबसे पहली और सबसे इंपॉर्टेंट टेक्निक। चलिए भाई अब ना मेथड स्टडी के बारे में बात करते हैं। ये दूसरी टेक्निक है साइंटिफिक मैनेजमेंट की। देखो यार, आप लोगों ने एक चीज़ समझनी है कि टेक्निक जो है वो कोई प्रिंसिपल्स नहीं है। असल में जो प्रिंसिपल्स आपने पढ़े हैं उन्हीं को किस तरीके से अप्लाई किया जाए उसकी ये टेक्निक्स है। जैसे डिवीजन ऑफ वर्क एक प्रिंसिपल था, है ना। अब उस डिवीजन ऑफ वर्क के प्रिंसिपल को फैक्ट्री लेवल पर कैसे अप्लाई किया जाए इस टेक्निक ने बताया। ऐसे ही अभी आप पढ़कर आए थे पीछे, है ना, अभी आपको साइंटिफिक, अ, मैंने पढ़ाया था science not rule of thumb, उसमें आपने क्या करा था, उसमें आपने देखा था कि मेरे को एक ऐसा बेस्ट मेथड चूज करना है जिससे सारे काम बढ़िया तरीके से हो जाएं, ट्रायल एंड एरर अप्रोच को फॉलो नहीं करना। अब science not rule of thumb को अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको मेथड स्टडी करनी पड़ेगी, क्योंकि ऑब्जेक्टिव जो है मेथड स्टडी का वो क्या है, ऑब्जेक्टिव क्या है मेथड स्टडी का? मेथड स्टडी का ऑब्जेक्टिव है कि आप एक वन बेस्ट मेथड को फाइंड आउट करें किसी भी जॉब को करने के लिए, क्योंकि अगर ऐसा आप करेंगे तो उससे बताऊं क्या होगा, जो आपकी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो मिनिमाइज हो जाएगी और आपकी क्वालिटी जो है वो मैक्सिमाइज हो जाएगी और कस्टमर भी सेटिस्फाई होने लग जाएगा, क्योंकि आप कॉस्ट को कम कर रहे हैं, क्योंकि आप ऐसा नहीं कर रहे हैं कि पहले एक काम करा गलत हो गया फिर दोबारा करा, तो उससे देखो रिसोर्स वेस्ट होता है, और जब भी रिसोर्स वेस्ट होता है तो प्रोडक्शन की कॉस्ट बढ़ती है। अगर आपने एक बार बेस्ट मेथड चूज कर लिया तो आप अननेसेसरी रिसोर्स को वेस्ट नहीं करेंगे, जिससे कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मिनिमाइज हो जाएगा। और जब आप बेस्ट मेथड से काम करेंगे तो क्वालिटी तो इंप्रूव होनी बनती है।
कॉस्ट भी कम, क्वालिटी भी इंप्रूव हो गई, और कस्टमर फिर तभी तो सेटिस्फाइड होगा कि कम कॉस्ट में एक बढ़िया क्वालिटी का प्रोडक्ट उसे मिल पा रहा है। तो ये मेथड स्टडी का फोकस है। अब बात आती है किस पर? मोशन स्टडी पर। तो मोशन स्टडी क्या है भाई? मोशन स्टडी में आप क्या करते हैं? पहले तो मैं आपको मोशन स्टडी के बारे में बता दूं, फिर मोशन स्टडी का ऑब्जेक्टिव समझेंगे। देखो मोशन स्टडी बताऊं क्या करता है। मोशन स्टडी एक चीज को स्टडी करता है। किस चीज को स्टडी करता है सर? ये ना मूवमेंट को स्टडी करता है। जब भी आप किसी जॉब को कर रहे होते हैं ना, वाइल डूइंग अ जॉब, तो उस जॉब को करते वक्त बहुत सारी मूवमेंट हो रही होती है। फॉर एग्जाम्पल लिफ्टिंग, पुटिंग, है ना, जैसे सामान को कहीं से उठाना, सामान को कहीं पर रखना, है ना, लिफ्टिंग और पुटिंग दी ऑब्जेक्ट्स। एम्प्लॉयज कहीं पर बैठ रहे हैं, वो अपनी पोजीशंस चेंज कर रहे हैं, यानी ये सब ना काम करते वक्त, किसी भी जॉब को परफॉर्म करते वक्त, या, यहाँ पर क्या लिखा गया, motion study refers to movement like lifting, putting objects, putting object, sitting, changing position etcetera. यानी किसी भी काम को करते वक्त जितनी भी मूवमेंट्स हो रही हैं ना, which are undertaken while doing a job, यानी एक जॉब को करते वक्त जितने भी तरीके की मूवमेंट हो रही है उन सभी मूवमेंट को स्टडी करना मोशन स्टडी कहलाता है। समझ आई बात या नहीं आती? तो बेटा देखो मोशन स्टडी मूवमेंट को स्टडी करता है, ये तो समझ में आ गया, लेकिन ऐसा करने से होगा क्या, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है? असल में आप जब किसी भी जॉब को करते वक्त बहुत सारी मूवमेंट्स में इन्वॉल्व होते हैं ना, तो आपको पता लगता है कि यार कुछ अननेसेसरी और कुछ वेस्टफुल मूवमेंट्स हैं। अगर मैं उन अननेसेसरी और वेस्टफुल मूवमेंट्स को एलिमिनेट कर दूं तो उससे काम करते वक्त आपको वक्त कम लगेगा और आपकी जॉब जो है वो एफिशिएंटली पूरी हो जाएगी। देखो इससे ह्यूमन एफर्ट्स में भी सेविंग होगी और उससे वक्त में भी सेविंग्स होगी। ये मोशन स्टडी का फोकस है। यानी अगर कोई अननेसेसरी मूवमेंट हो रही है ना, तो उस अननेसेसरी मूवमेंट को क्या कर दिया जाए, एलिमिनेट कर दिया जाए। समझ में आती है बात या नहीं आती? एनी प्रॉब्लम इन दिस? हाँ जी मेरे बच्चे, तो ये मोशन स्टडी का काम है। हाँ जी, हमारी अगली टेक्निक है टाइम स्टडी। तो टाइम स्टडी में हम क्या करते हैं, देखो हम ना इस टेक्निक का इस्तेमाल कर कर हम ना एक स्टैंडर्ड टाइम पता करना चाहते हैं। It is a technique to determine the standard time. हम एक स्टैंडर्ड टाइम पता करना चाहते हैं। मतलब स्टैंडर्ड टाइम का मतलब क्या हुआ, हम कहते हैं भाई देखो एक वर्कर किसी भी काम को, एक ऐसा वर्कर जिसके पास एक रीजनेबल स्किल है, यानी हम एक वर्कर से जितनी स्किल एक्सपेक्ट करते हैं, एक रीजनेबल स्किल का वर्कर किसी भी काम को करने का कितना वक्त ले रहा है, इसी चीज को टाइम स्टडी कहा जाता है। अब देखो एक वर्कर जिसके पास एक रीजनेबल स्किल होनी चाहिए, वो किसी भी काम को करने का जितना वक्त ले रहा है उसी को स्टैंडर्ड टाइम कहते हैं। और टाइम स्टडी उसी स्टैंडर्ड टाइम को डिटरमाइन करने के लिए एक टेक्निक है। क्योंकि बताऊं इससे क्या होगा, देखो मान लो एक वर्कर, एक वर्कर किसी एक दीवार को, एक वॉल को कंस्ट्रक्ट करने में मान लेते हैं वो लेता है दो दिन। क्या लेता है? दो दिन। दो दिन आठ घंटे काम करके वो पूरी एक दीवार खड़ी कर देगा। आठ आठ घंटे दो दो दिन काम करके पूरी एक दीवार खड़ी कर देगा। लेकिन मुझसे कहा गया है कि भाई इस दीवार को दो दिन के अंदर नहीं, कितने के अंदर करना है भाई? हाफ डे के अंदर करना है भाई, हाफ डे के अंदर निपटाना है। यार दो दिन के काम को, दो दिन के काम को आप आधे दिन में कैसे कर सकते हैं? तो मैंने एक स्टैंडर्ड टाइम पता करा कि एक वर्कर को, एक वॉल को दो घंटे में, दो दिन के अंदर ये काम करता है और दो दिन में वो आठ आठ घंटे काम करता है। तो हमने सोचा क्यों ना, क्यों ना वर्कर्स को दो कर दिया जाए, क्योंकि जैसे ही दो वर्कर्स को लेकर आएंगे, जैसे ही दो वर्कर्स को लेकर आएंगे तो उनको, मतलब दो वर्कर्स को लेकर आएंगे तो वो काम एक ही दिन में निपटा देंगे। समझ में आई बात ये नहीं आती? लेकिन अगर हम चार वर्कर्स को लेकर आ जाएं तो वो काम आधे दिन में निपटा देंगे। यानी अगर आप, अगर आप इस काम को आधे दिन में करवाना चाहते हैं तो आपको पता लगा कि आपको चार वर्कर्स की रिक्वायरमेंट है। और यही टाइम स्टडी हमारी हेल्प करती है। ऑब्जेक्टिव जो है टाइम स्टडी का वो यही है कि आपको वो ये पता कर कर देती है, आइडेंटिफाई कर कर देती है कि कितने नंबर ऑफ वर्कर्स की ज़रूरत पड़नी है और कितने टाइम की ज़रूरत पड़नी है किसी भी जॉब को कंप्लीट करने में। समझ में आई बात ये नहीं? यही ऑब्जेक्टिव है टाइम स्टडी का कि सबसे पहले आपको पता करना है कि किसी भी जॉब को कंप्लीट करने का स्टैंडर्ड टाइम क्या है। अब स्टैंडर्ड टाइम आप पूछेंगे तो भाई कहेंगे एक रीजनेबल स्किल का वर्कर जितना टाइम ले रहा है वो स्टैंडर्ड टाइम है। अब उससे फायदा क्या होगा, जब आपको पता लगेगा कि एक रीजनेबल स्किल का वर्कर किसी भी जॉब को निपटाने में कितना वक्त ले रहा है, तो आप अपने हिसाब से उस चीज़ को जज करेंगे कि एक वर्कर को दो दिन लगते हैं काम निपटाने में, तो आपने कहा अगर चार वर्कर ले लिए जाएं तो ये काम क्या नाम है आधे दिन में भी हो जाएगा। समझ में आई बात या नहीं आती? क्योंकि अगर आप दो वर्कर लोगे तो वो एक दिन में काम कर देंगे, चार वर्कर लोगे तो आधे दिन में काम कर देंगे। अगला आता है fatigue study. Sir fatigue study क्या चीज़ है? देखो यार पहले ना मैं आपको फटीग का मतलब समझाता हूँ। होता क्या है कि यार देखो एक पर्सन है, वो बंदा ना एक चीज़ का हक रखता है। किस चीज़ का? थकने का हक रखता है। अगर आप एक बंदे से पूरे दिन लगातार काम करवाते जाएंगे, करवाते जाएंगे, करवाते जाएंगे, उसकी ऐसी की तैसी कर देंगे, तो भाई देखो हर इंसान ना थकने का हक रखता है। A person is bound to feel tired physically and mentally दोनों। यानी एक आदमी फिजिकली भी थक सकता है और एक आदमी मेंटली भी थक सकता है, ये बाउंड करता है वो। अब आपको याद आएगा सर आप पूरे पूरे दिन कैसे हमें बैठ के पढ़ाते हैं, हमें तो फटीग का टाइम ही नहीं देते आप। भाई देता हूँ, देता हूँ, सब याद करो। A person is bound to feel tired physically and mentally.
Every person requires intervals of rest. हर बंदे को रेस्ट के इंटरवल की ज़रूरत है ताकि वो अपने स्टैमिना को और अपनी एनर्जी को गेन कर सके। अब फटीग स्टडी इसी स्टडी को कहा जाता है कि आप ये पता करिए कि लोगों को कितने इंटरवल्स चाहिए, मतलब कितना इंटरवल चाहिए, पाँच मिनट का ब्रेक चाहिए, दस मिनट का ब्रेक चाहिए, और फ्रीक्वेंसी ऑफ इंटरवल, और दिन में कितनी बार वो इंटरवल चाहिए, amount of interval and frequency of interval in completing a work, ताकि आप अपने वर्कर्स को, अपने एम्प्लॉयज़ को वो टाइम, वो इंटरवल दे सकें जिसके अंदर वो अपना स्टैमिना और अपनी एनर्जी को वो रीगेन कर ले। लास्ट अब मैं आपको पढ़ा रहा हूँ technique differential piece wage system. Differential piece wage system, सबसे पहले तो आप ये समझिए कि पीस वेज सिस्टम में होता क्या है। पीस वेज सिस्टम में बताऊँ क्या होता है, आप लेबर को पेमेंट इस बेसिस पर नहीं करते कि वो कितने घंटे काम कर रहे हैं, कि वो कितने दिन काम कर रहे हैं। आप लेबर को पेमेंट कर रहे हैं कि वो कितना प्रोडक्ट आपको बनाकर दे रहे हैं, कितने पीसेस वो आपको बनाकर दे रहे हैं, उसी को पीस वेज सिस्टम कहा जा रहा है। अब डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम किस तरह की टेक्निक है? देखो टेलर बताऊँ क्या करना चाहता था, टेलर ना डिफरेंशिएट करना चाहता था between efficient and inefficient workers, यानी वो बताना चाहता था कि मैं ना एफिशिएंट वर्कर्स और इनएफिशिएंट वर्कर्स को अलग-अलग खड़ा कर दूँगा। उसने कहा देखो, he wanted to reward efficient workers, वो एफिशिएंट वर्कर्स को रिवॉर्ड देना चाहता था। किस तरीके से? उसने क्या करा, इंट्रोड्यूस करी differential rate of wage payment, यानी वेजेस पे करने के लिए उसने डिफरेंशियल रेट को चुना। उसने कहा देखो जो परफॉर्म करेगा अबव स्टैंडर्ड, जो स्टैंडर्ड से ऊपर जाकर परफॉर्म करेगा मैं उसके लिए अलग पीस वेज रखूँगा, और जो स्टैंडर्ड से बिलो काम करेगा मैं उसे अलग रेट प्रोवाइड करूँगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर स्टैंडर्ड आउटपुट रेगुलर जो है वो दस यूनिट है, कम से कम दस यूनिट बनाने ही बनाने। अब जो इस टारगेट को अचीव कर लेगा उसे पचास रुपए प्रति यूनिट मिलेंगे, पीस वेज सिस्टम है। लेकिन अगर जो इस टारगेट को फेल कर जाएगा उसे चालीस पर यूनिट मिलेंगे, यानी डिफरेंशियल पीस वेज है कि आपको पीस बनाने की वेजेस तो मिल रही हैं लेकिन दो अलग-अलग वेजेस मिल रही हैं। टारगेट अचीव करते हैं तो आपको पचास पर यूनिट के हिसाब से, और अगर आप टारगेट को फेल करते हैं तो चालीस पर यूनिट के हिसाब से। अब दस यूनिट का स्टैंडर्ड था, एक एफिशिएंट वर्कर है उसने दस की जगह ग्यारह बनाया भाई, अब बताओ उसको कितने यूनिट्स मिले, मतलब कितने पैसे मिले, ग्यारह के पचास रुपए यानी साढ़े पाँच सौ रुपये। एक बंदा जो दस का टारगेट अचीव नहीं कर पाया, नौ यूनिट्स बना पाया वो, समझ आई बात ही नहीं, तो उसे क्या रेट मिलेगा, चालीस, यानी नाइन इंटू में चालीस, that is three sixty. अब आप देखिए दो यूनिट कम बनाए इस बंदे ने और नुकसान कितने का हो गया, एक सौ नब्बे रुपए का।
दो यूनिट कम बनाकर 190 का नुकसान। आपको लगेगा यार अगर मैं भी 11 बना देता तो मुझे 50 पर यूनिट मिलता, यानी साढ़े पाँच सौ मिलता। तो आपको लगेगा मैंने तो नौ यूनिट बनाए, मुझे दो यूनिट कम बनाए, मुझे सौ का नुकसान होना चाहिए। नहीं, सौ का नहीं भाई, एक सौ नब्बे का नुकसान हो गया, क्योंकि आपके नौ के नौ यूनिट चालीस रुपये से मल्टीप्लाई हो रहे हैं और इसके ग्यारह के ग्यारह यूनिट पचास रुपये से मल्टीप्लाई हो रहे हैं। तो आपको एक तो यूनिट की वजह से कम वेजेस मिलेंगी और प्राइस की वजह से भी कम वेजेस मिलेंगी। तो इस वजह से क्या होता था कि जितने भी हमारी लेबर थी ना, वो कम से कम स्टैंडर्ड तो बनाना ही चाहिए कि दस तो कम से कम बनाओ ही बनाओ, अदरवाइज आपको बहुत नुकसान हो जाएगा। इसी वेज सिस्टम को डिफरेंशियल पीस वेज सिस्टम कहा गया। ठीक है जी, तो ये सारी टेक्निक्स थी जो टेलर ने हमें बनाई साइंटिफिक मैनेजमेंट को अप्लाई करने के लिए। होप सो आपको समझ में आई होंगी। अगर आपको समझ में आई है प्लीज़ बेटा वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और कमेंट ज़रूर करके मुझे बताएं।